Hello everyone, welcome back to my channel. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। सलाम, नमस्ते, राधे राधे। आज इस TAROT कार्ड के थ्रू हम जानने की कोशिश करेंगे कि आपके पार्टनर, आपके जो भी जिसके लिए आपके दिल में अट्रैक्शन है, फीलिंग्स हैं, या फिर जिस पर्सन के साथ आप अपनी ज़िंदगी देखना चाहते हैं, फ्यूचर देखना चाहते हैं, या जिस पर्सन के साथ आपको खुशी मिलती है, आप खुशी का आपको एहसास हो जाता है, कहीं ना कहीं अट्रैक्शन है, कहीं ना कहीं प्यार है, और उस पर्सन से अभी अगर आप बिछड़ गए हैं, दूर हुए हैं किसी भी वजह से, वजह कुछ भी हो सकती है, लेकिन कुछ ना कुछ आप जानना चाहते हैं कि ऐसा क्यों हुआ मेरे ज़िंदगी में, जबकि अच्छा वक्त चल रहा था हमारे बीच, अचानक ऐसा क्या हुआ जिसकी वजह से ये पर्सन आपको इग्नोर कर रहे हैं, अवॉइड कर रहे हैं, या फिर उनका कुछ अता पता ही नहीं है, या फिर आपके कॉल मैसेजेस का रिप्लाई नहीं दे रहे, no contact सिचुएशन अगर है तो जानने की कोशिश करेंगे कि ऐसा क्यों हो रहा है कि पर्सन आपको अवॉइड करने लगे। तो प्लीज पॉजिटिव रहकर अपने पार्टनर को याद कीजिए, तीन से सात बार उनका नाम लीजिए। नाम लेने से क्या होगा, उनकी एनर्जी आपके एनर्जी के साथ मिलेगी और यहाँ पर रिफ्लेक्ट हो जाएगी। हमको समझ में आ जाएगा कि इस फुल मून की एनर्जी का इफेक्ट इस पर्सन के ऊपर क्यों हुआ है, क्योंकि जब फुल मून आता है यानी कि पूर्णिमा जब होती है तो चार पांच दिन तक उसका इफेक्ट होता ही है। अगर इनकी मून साइन है तो कहीं ना कहीं इफेक्ट तो जरूरी होगा। तो चलिए देखते हैं कि इस रीडिंग में क्या आता है आपके लिए आज मैसेजेस यूनिवर्स की तरफ से, और क्या है गाइडेंस आपके लिए फ्यूचर में, आपको क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए। एंजल्स मुझे गाइड करें, यूनिवर्स मुझे प्लीज गाइड कीजिए। दूसरी बात यह है कि ये जनरल रीडिंग है तो सब कुछ आपके लिए नहीं हो सकता है, पर्सनल रीडिंग नहीं है, ये जनरल रीडिंग है। जनरल रीडिंग में सबकी एनर्जी आती है, तो जो भी रेजोनेट होता है वही लीजिए, बाकी का छोड़ दीजिए, किसी और की एनर्जी हो सकती है। पर्सनल रीडिंग के लिए आपको मुझे व्हाट्सएप पर कांटेक्ट करना है, व्हाट्सएप पर सिर्फ मैसेज करना है, प्लीज फोन मत कीजिए। मैं बार बार यही कहता कि प्लीज डायरेक्ट फोन मत कीजिए। लोग मिस कॉल्स भी देते हैं और परेशान करते हैं। एंजल्स मुझे प्लीज गाइड कीजिए, अगर ऐसा ही रहेगा तो मुझे फिर बंद करना होगा पर्सनल रीडिंग ही। एंजल्स मुझे प्लीज गाइड करें, आर्कएंजल माइकल मुझे प्लीज गाइड करें, मुझे बताएं जितने भी व्यूअर्स अभी देख रहे हैं इस वीडियो को, उनकी पर्सन, उनके पार्टनर की current feelings क्या है। आर्कएंजल माइकल प्लीज गाइड करें। उनकी फीलिंग्स आपके लिए ये है कि वो बहुत ज्यादा परेशान है, बहुत ज्यादा सोच रहे हैं, बहुत ज्यादा नाराज है।
सैड खुद ही है और कहीं ना कहीं आपको भी सैड बनाकर छोड़ा है, खुद भी खुश नहीं है और आपको भी खुश नहीं रख सके। कुछ ना कुछ आप दोनों में हुआ है, झगड़ा हुआ है, मिसअंडरस्टैंडिंग हुई है, किसी चीज़ को लेकर बहुत ज़्यादा गुस्सा है, कुछ बातें हो गई हैं। हो सकता है इस पर्सन का फ़ोन नहीं उठाया, मैसेज नहीं किया, आप कहीं पर बिजी थे तो ये पर्सन को गुस्सा आया है। हो सकता है कि आपने इनको वक्त दिया था कमिटमेंट के लिए, वो पूरा नहीं कर सके, तो जिसकी वजह से आपने चार बातें सुनाई तो ये पर्सन को कहीं ना कहीं बुरा लगा है। तो कहीं ना कहीं कुछ परेशानी इस रिश्ते में मुझे दिखाई देते हैं दोनों के, कि एक दूसरे को समझने में कहीं तो कम पड़ रहे हैं या फिर एक दूसरे के साथ एडजस्ट करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि रिश्ते में दो लोग आते हैं और दोनों सिमिलर या सेम नहीं हो सकते। दोनों का स्वभाव अलग, दोनों की चॉइसेस अलग, दोनों की जो पसंद है वो अलग-अलग होगी। तो कहीं ना कहीं आपको दो लोग जब एक साथ आते हैं और जिंदगी की शुरुआत करते हैं तो आपको एडजस्ट करना बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ पर ऐसा लगता है कि सैड एनर्जी है पर्सन की और इनका प्यार कम नहीं हुआ है। फोर ऑफ कप्स यही कहता है कि प्यार तो कम नहीं हुआ है, लेकिन कहीं ना कहीं वो आपको खुश नहीं रख सकते। इस बात का आ, इस पर्सन को कहीं ना कहीं आ, डर लगता है, साथ ही साथ टेंशन होता है कि आपको खुश नहीं रख सके, आपको खुशी नहीं दे सके, इनकी वजह से आप दुखी हो, इस बात का इस पर्सन को तकलीफ हो रही। तो कहीं ना कहीं पॉजिटिव ही एनर्जी है कि ये पर्सन आपके बारे में सोच रहे हैं या इनके इमोशंस भी दिखाई दे। कप्स की एनर्जी है, कैंसर, पाइसेस, स्कॉर्पियो, कर्क राशि, मीन राशि, वृश्चिक राशि, और आपके बारे में स्ट्रांगली सोच विचार कर रहे हैं। भले वो आपसे no contact में है, आपको ब्लॉक भी किया होगा, आपसे दूर भी चले गए हैं, लेकिन आपके बारे में सोच विचार कर रहे हैं। और इंसान उसी के बारे में सोचता है जिससे वो प्यार करता है। दुनिया के बारे में सोचता नहीं बैठता है कोई भी इंसान। एक ही इंसान, एक, एक इंसान उसी पर्सन के बारे में सोचेगा जिसके लिए स्ट्रॉन्ग फीलिंग्स हो। तो यहाँ पर उनकी फीलिंग्स, इमोशंस आपके लिए मुझे स्ट्रांगली दिखाई देती हैं और कहीं ना कहीं इस रिश्ते में वो सीरियस है। चार नंबर का कार्ड है, राहु की एनर्जी है, तो हो सकता है कि पर्सन ने गलती की, आपसे रिश्ता तोड़ा, आपको no contact सिचुएशन दिया, लेकिन उनको गलती का एहसास हो रहा है। और गलती का एहसास जब होता है इंसान को, इसका मतलब कि कुछ ना कुछ अच्छा ही होगा आपके रिश्ते में। नेक्स्ट यहाँ पर आए एस ऑफ सोर्ड्स, नई सोच इस पर्सन की, आपको लेकर नए विचार, कुछ न्यू बिगिनिंग, और साथ ही साथ ये पर्सन कंटिन्यूअसली आपको मैनिफेस्ट भी कर रहे हैं। मैनिफेस्ट अगर कर रहे हैं इसका मतलब आपको ब्लॉक नहीं किया है।
क्योंकि आ, अगर ब्लॉक किया है तो मैनिफेस्ट कैसे करेंगे, आप उनको कॉल मैसेजेस कैसे कर सकते हैं। तो जो जो लोगों को ब्लॉक नहीं किया है पार्टनर ने, लेकिन कम बात कर रहे हैं, फिर भी आपके बारे में सोच विचार कर रहे हैं, इस रिश्ते में सब कुछ ठीक ठाक करके ये पर्सन आपकी तरफ आना चाहते हैं। मतलब हर बार आकर आपके साथ झगड़ा करना, या फिर आपने जब भी पूछा इस पर्सन को शादी के बारे में, कमिटमेंट के बारे में, उस वक्त कोई जवाब ना होना, इस बात को, इस पर्सन को इस बात परेशान करती है ये बात कि उनके पास कोई जवाब नहीं है। तो अभी ये पर्सन आपके सामने आ, आना तो चाहते हैं जब वो आपको स्ट्रॉन्ग कमिटमेंट दे सकते हैं, शादी के लिए हाँ कह सकते हैं, या फिर एक फ्यूचर के लिए आपको कुछ ना कुछ सीरियसली कमिटमेंट दे सकते हैं। तो ऐसे विचार इस पर्सन के चल रहे हैं जहाँ पर आपको वो दिल से अपनाना चाहते हैं और जिंदगी आपके साथ आगे देखना चाहते हैं। तो अभी वो अगर सिर्फ सपना देख रहे थे तो कहीं ना कहीं हकीकत में वो सच बातें करना चाहते हैं कि आपके साथ रिश्ता रखना है, आपके साथ आगे बढ़ना है। वो कहीं ना कहीं सीरियस हो रहे हैं, सोच विचार कर रहे हैं। इनकी थॉट प्रोसेस में आप ही हो, एस ऑफ सोर्ड्स, यानी कि अभी तक ये पर्सन ने सोचना बंद किया था आपके बारे में। कुछ हो सकता है, गुस्सा हो सकता है, नाराजगी हो सकता है, तो उन्होंने सोचा कि नहीं अभी मुझे ब्रेक लेना चाहिए और सोचना बंद करना चाहिए। तो लेकिन अभी फिर से सोचने लगे, एस ऑफ सोर्ड्स यानी फिर से सोचना आपके बारे में। यहाँ पर आया पेज ऑफ वॉन्ड्स, यानी कुछ डिसीजन लेना चाहते हैं या ऑलरेडी इनमें मनी मन में ये पर्सन ने डिसीजन लिया है जो आपको बताना चाहते हैं। स्ट्रांगली पॉजिटिव कार्ड है कि आ, हो सकता है फ्यूचर से रिलेटेड कुछ कुछ पर्सन ने डिसीजन लिया है, कुछ फैसला किया है और आपकी आपकी फेवर में ही है। कंप्लीशन चाहते हैं ये पर्सन, no contact सिचुएशन को खत्म करना चाहते हैं। अब ये किस टाइप का रिश्ता आपके साथ रखना चाहते हैं, लिव इन में जाना चाहते हैं, शादी करना चाहते हैं, या फिर सिर्फ एंगेजमेंट करना चाहते हैं, या ऐसा ही रिश्ता रखना चाहते हैं, किस टाइप का रिश्ता रखना चाहते हैं उसके बारे में आपको क्लैरिटी मिलने वाली है इस पर्सन की तरफ से। साथ ही साथ मुझे ऐसा लगता है कि इनका फैसला हो चुका है तो ये किसी की बातों में नहीं आएंगे। एरीज, लियो, सैजिटेरियस राशि यहाँ पर आई है, मेष राशि, सिंह राशि, धनु राशि, और ऐसे लोग अपनी दिल की बात ही सुनते हैं, किसी की बातों में नहीं आते। तो स्ट्रांगली इस पर्सन का फैसला यही है कि आपके साथ आगे बढ़ना है। यहाँ पर टावर मोमेंट आपके ब्रेकअप को दिखाता है, या फिर अगर ये पर्सन मैरिड है तो उनका ब्रेकअप हो चुका है और कहीं ना कहीं पर्सन आपकी तरफ आते हैं। अगर आप मैरिड पर्सन से प्यार करते थे, एक शादीशुदा पर्सन के पर्सन से रिश्ता था अगर आपका, तो उनकी शादीशुदा जिंदगी में यहाँ पर मुझे ब्रेकअप, डिवोर्स दिखाई देता है, जिसकी वजह से पर्सन बहुत परेशान होकर आपकी तरफ आना चाहते हैं। अचानक चीजें कुछ होने वाली है या हो चुकी है जो कि नेगेटिव कार्ड है। टावर नेगेटिव कार्ड है। टावर एक ब्रेकअप को दिखाता है और साथ ही साथ डिवोर्स को भी दिखाता है। क्लैरिफाई करेंगे हम टावर के कार्ड को कि क्यों आया यहाँ पर टावर का कार्ड। एंजल्स मुझे प्लीज गाइड करें, मुझे बताएं यहाँ पर टावर की एनर्जी क्या कहना चाहती है, किसका ब्रेकअप हुआ है, किसका डिवोर्स होने वाला है या क्या होने वाला है अचानक। एंजल्स मुझे प्लीज गाइड करें। कुछ ना कुछ सडन इंसिडेंट हो गया है आपकी लाइफ में या फिर आपके पार्टनर की लाइफ में, ऐसा मुझे यहाँ पर फील होता है। टावर को क्लैरिफाई किया है फाइव ऑफ सोर्ड्स, जहाँ पर ये पर्सन अपनी जिंदगी में बहुत ही ज़्यादा परेशान दिखाई देते हैं, बहुत ही ज़्यादा नेगेटिव एनर्जी में। जब से आपका साथ छोड़ा है तब से नेगेटिव एनर्जी में ही है ये पर्सन। इनका दिमाग नहीं काम कर रहा है। हो सकता है इस पर्सन के ऊपर ब्लैक मैजिक हो, किसी ने कुछ किया है, तो ये पर्सन बीमार भी हो सकते हैं। तो कहीं ना कहीं सबसे छुटकारा पाकर ये पर्सन आपकी तरफ आएंगे, इसलिए वो टावर कार्ड आया है कि अचानक ये पर्सन का डिसीजन हो सकता है कि आपके साथ ही आना है, क्योंकि उनकी खुशियां आपके साथ जुड़ी हुई हैं। तो पर्सन कहीं ना कहीं परेशान हो चुके हैं। अ, अगर ये मैरिड है तो बहुत ज़्यादा परेशान है, अगर ये सिंगल है तो फैमिली से बहुत ज़्यादा परेशान है, आपकी तरफ आना चाहते हैं। अभी कहीं ना कहीं ये पर्सन को ये लगना, लगने लगा है कि आप सही हो, आपने जो भी इस पर्सन को कहा है वो सही था और कहीं ना कहीं आपकी बात अगर मानते तो आज ये दिन इस पर्सन को इतनी तकलीफ नहीं होती। Health issues, over thinking, tension, depression, बहुत ही ज़्यादा तकलीफ में है आपके पार्टनर और ये सडन डिसीजन ले सकते हैं आपकी तरफ आने के बारे में, ऐसा मुझे यहाँ पर फील होता है और ऐसी एनर्जी यहाँ पर आई हुई है। फाइव ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी है तो जेमिनी, लिब्रा, एक्वेरियस, मिथुन राशि, तुला राशि या फिर कुंभ राशि के पर्सन हो सकते हैं। तो ज़रूर आप, अ, हमेशा मुझे लगता है ना आपने इस पर्सन का भला ही चाहा है, इस पर्सन को खुश देखना चाहा है। जैसे भी ये पर्सन है जब से आपसे कांटेक्ट में आए हैं, आप, आप इनके लिए कुछ ना कुछ करना चाहते थे, इनकी खुशी के लिए सब कुछ करना चाहते थे, इनको खुश देखना चाहते थे और कहीं ना कहीं ये पर्सन नहीं समझ पा रहे थे आपकी फीलिंग्स को, कहीं ना कहीं दूर भागते जा रहे थे। लेकिन दूर जाकर उनको यही लगा, यही एहसास हुआ कि जो आपने कहा था वही सही था और आपकी बात उनको मान लेनी चाहिए थी, क्योंकि यहाँ पर जजमेंट का कार्ड आया है। तो जजमेंट का कार्ड यही कहता है कि वो पुराना, अ, जो पर्सन आपका था वो पूरी तरीके से बदल गए हैं। वो पर्सन मेल हो सकते हैं, फीमेल हो सकते हैं, तो बदल गए हैं और इनका एक अच्छा रूप आपको देखने को मिलेगा जहाँ पर आपकी बात मानेंगे, पॉजिटिव पर्सन होना चाहते हैं, बहुत कुछ ज़िंदगी में आगे कुछ करना चाहते हैं और जो भी इनमें बुरियां, बुरी आदतें थी या जो भी बुराइयाँ थी उसे छोड़कर कुछ नयापन इस पर्सन का आपको देखने को मिलेगा। जजमेंट यानी कि न्यू बिगनिंग भी दर्शाता है। नई शुरुआत फिर से आपके साथ करना चाहते हैं, फिर से रिश्ते में मेहनत करना चाहते हैं, रिश्ते को बेहतर बनाना चाहते हैं, आपके साथ फ्यूचर देखते हैं, चाहे वो किसी भी टाइप का रिश्ता हो, आपके साथ जुड़ना चाहते हैं ये पार्टनर। ऐसा मुझे जजमेंट का कार्ड 20 नंबर का आपके लिए लकी है। 20 नंबर को आपको क्लेम करना है। साथ ही साथ यहाँ पर आया है पेज ऑफ वॉन्ड्स यानी कि 11 नंबर का कार्ड आपको क्लेम करना है। नेक्स्ट यहाँ पर थ्री ऑफ पेंटिकल्स, तो third party मुझे यहाँ पर दिखाई देती है आप दोनों के बीच। हो सकता है आ, कोई है third party, अभी third party आपको पता होगी कि कौन हो सकती है। अगर ये पर्सन मैरिड है तो third party हो सकती है, फैमिली इनकी third party हो सकती है, इनकी एक्स third party हो सकती है। तो कोई ना कोई इस पर्सन को आपसे अलग करने की कोशिश कर रहा था या आप दोनों के बीच में बार-बार आ रहा था और रिश्ता कमजोर होता जा रहा था। यही मुझे दिखाई देता है कि third party से आ, ये पर्सन सेपरेट हो रहे हैं। एक तो उनको डिवोर्स दे सकते हैं, अगर ऐसा ही रिश्ता था तो ब्रेकअप कर सकते हैं और आपके साथ नई शुरुआत, क्योंकि ये परेशान हो चुके थे इस रिश्ते में। third party जरूर दिखाई देती है और third party ने परेशान करके छोड़ा है आपके पर्सन को। पर्सन मेल भी हो सकते हैं, फीमेल हो सकते हैं, जेंडर स्पेसिफिक रीडिंग नहीं है, दोनों के लिए रीडिंग है। तो आप अपने पार्टनर के बारे में सोचिए, मेल हो फीमेल हो, दोनों के लिए रीडिंग है। एनर्जी के ऊपर फोकस कीजिए। तो यहाँ पर मुझे ये लगता है कि third party से परेशान होकर ये पर्सन का नया रूप आपको देखने को मिलेगा कि वो आपसे कहीं ना कहीं सहमत मुझे होते हुए नजर आते हैं या फिर आपका कहना मानेंगे। आने वाले दिनों में आपकी खुशी का ख्याल रखेंगे, आपके साथ नई शुरुआत करना चाहते हैं, ऐसा ही यहाँ पर आ रहा है। नई शुरुआत 100% होगी क्योंकि सन का कार्ड है। सन की एनर्जी बहुत ही पॉजिटिव है, न्यू बिगनिंग भी दिखाती है, साथ ही साथ इस रिश्ते में बहुत लॉन्ग टर्म सक्सेस भी दिखाता है, यानी कि रिश्ता आगे तक बहुत ही बेहतर रहेगा। ये परफेक्ट लाइफ पार्टनर हो सकते हैं आपके लिए। जिस पर्सन के बारे में आप सोच रहे हैं ये परफेक्ट लाइफ पार्टनर आपके लिए हो सकते हैं और जिंदगी भर आपका साथ भी देंगे। यहाँ पर मुझे रिश्ता आगे बढ़ता हुआ नजर आता है, घर बसाएंगे, बच्चे भी इस रिश्ते में मुझे दिखाई देते हैं, ग्रोथ है, सक्सेस है, अबंडेंस है, प्रॉस्पेरिटी है। हो सकता है कि एक दूसरे के लिए आप लकी हैं और बहुत कुछ आगे बदलाव, बहुत बड़ा बदलाव आपकी जिंदगी में आएगा, सब कुछ होगा आपके पास। आपके लिए तो क्या है, इस पर्सन का साथ ही जरूरी है, बाकी तो चीजें आपके लिए मायने नहीं रखती हैं। लेकिन फिर भी सन का कार्ड यही कहता है कि बहुत धन दौलत, फाइनेंशियल सक्सेस, अबंडेंस, बहुत कुछ आगे अगर ये पर्सन आपके साथ आकर रीयूनियन करते हैं तो आपका फ्यूचर बहुत ही अच्छा रहेगा।
और हर खुशी आपको मिलेगी। ऐसा ये सन का कार्ड 19 नंबर आपको जरूर क्लेम करना चाहिए। सेवन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड अपने आप गिरा है। सेवन ऑफ पेंटिकल्स यानी कि इंतजार बहुत दिखाता है, बहुत टाइम से आप वेट कर रहे हैं इस पर्सन के कॉल का, मैसेज का, और आप चाहते हैं ना कि पर्सन खुद से करे, क्योंकि आपको अभी उनके पीछे नहीं पड़ना है। बार बार पीछे पड़कर उनको बताना, भीख मांगना कि मुझे कॉल करो, मुझे मैसेज करो, मुझे ब्लॉक मत करो, मुझसे मिलने आओ, ये कब तक करेंगे आप? उनको भी अपने मन से करना चाहिए। अगर प्यार सच्चा है तो करेंगे। और मुझे यहाँ पर वही लगता है कि वो भी कहीं ना कहीं मेहनत करते हैं इस रिश्ते को आगे बढ़ाने के लिए। तो अभी तक ये पर्सन अगर उतना कुछ एफर्ट्स नहीं डाल रहे थे इस रिश्ते को बचाने के लिए और आप ही पीछे पड़े थे क्योंकि इस पर्सन से आपको अलग नहीं होना था और इनके सिवा आपको किसी और के बारे में नहीं सोचना था, तो अगर आपने सोचना बंद कर दिया है तो ये पर्सन परेशान हो गए कि अभी आप नहीं सोच रहे हैं, पहले जैसे उनके पीछे नहीं पड़ रहे हैं, पहले जैसे आप तड़प नहीं रहे हैं, तो कहीं ना कहीं ये पर्सन को अभी वो ख्याल आ रहा है कि आपको खो देंगे। क्योंकि यहाँ पर मुझे स्ट्रांगली एक divine connection, soulmate connection, twin flame connection दिखाई देता है, क्योंकि यहाँ पर जजमेंट का कार्ड है और सन का कार्ड है, जो कि आपका बॉन्डिंग मुझे बहुत ही स्ट्रांग दिखाई देता है। इस पर्सन, ये पर्सन अभी इस रिश्ते में बहुत कुछ करना चाहते हैं, आपको हर खुशी देना चाहते हैं और बहुत मेहनत भी करेंगे। सेवन ऑफ पेंटिकल्स, हो सकता है कि अभी तक एक बुरा वक्त चला था आपकी जिंदगी में, या फिर जब से दूरियां हुई है दोनों के बीच तब से बुरा वक्त रहा है आपकी जिंदगी में, उनकी जिंदगी में, दोनों भी दुखी मुझे दिखाई देते हैं। लेकिन ये पर्सन अभी आपको खुशी देना चाहते हैं, आपकी खुशी के बारे में सोच विचार करते हुए नजर आते हैं। सात नंबर का कार्ड है, हो सकता है कि जुलाई महीने से कुछ चीजें ठीक नहीं चल रही है, या फिर पिछले सात महीने से कुछ चीजें ठीक नहीं चल रही, ऐसा ही मुझे फील होता है। जैसे मैंने कहा ना कि ये पर्सन आपको हर खुशी देना चाहते हैं, तो किंग ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड यही कहता है कि हर खुशी आपको वो देना चाहते हैं, सच में देना चाहते हैं। ये बुढ़ापा अपना आपके साथ देखना चाहते हैं, यानी कि आपको स्ट्रॉन्ग कमिटमेंट देना चाहते हैं, अपना फ्यूचर के बारे में आपके साथ ही सोच रहे हैं और ये सच करके दिखाएंगे। इनका भी यही सपना है ना कि आपके साथ जिंदगी गुजारे, तो कहीं ना कहीं रिश्ता फिर से जुड़ेगा और आगे तक जाएगा। किंग ऑफ पेंटिकल्स दिल के राजा हैं, जो इनका दिल कहता है। अभी तक अगर ये third party का सुन रहे थे और अपने दिल की बात नहीं सुन रहे थे, तो अभी अपने दिल की बात सुनेंगे और सब कुछ सही करेंगे, ऐसा मुझे यहाँ पर फील होता है। तो कहीं ना कहीं ये पर्सन इंटरेस्टेड है, अभी तक इंटरेस्टेड है आपसे रिश्ता जोड़ने में, आपके साथ फ्यूचर में जाने के लिए। कहीं ना कहीं स्ट्रांग उनकी फीलिंग्स, इमोशंस दिखाई देती हैं कि आपके साथ आगे फ्यूचर वो देखते ही देखते हैं।
आपके सिवा इनकी और किसी के साथ खुशी नहीं जुड़ी हुई है। हो सकता है इन्होंने ट्राई भी किया है कहीं पर, लेकिन नहीं जमा है इनको। कहीं ना कहीं नए रिश्ते में जाना एक दिन के बाद ही आपको पता चलता है कि इस पर्सन के साथ मेरा नहीं होगा, क्योंकि आपका दिल कहीं ना कहीं उसी पर्सन में अटका हुआ है। तो इस पर्सन का दिल कहीं ना कहीं आप में ही अटका रहा, भले इन्होंने मूव ऑन करने की कोशिश की फिर भी मूव ऑन नहीं कर सकी। जस्टिस हो रहा है आपके साथ, बहुत ही पॉजिटिव कार्ड है। ग्यारह नंबर आपको अब भी क्लेम करना चाहिए। ग्यारह नंबर एक न्यू बिगनिंग को दिखाता है, जस्टिस यानी कि न्याय होगा आपके साथ। और ये पर्सन, जैसे मैंने यहाँ, यहाँ पर कहा ना कि डिवोर्स कोई लेने वाला है, तो अगर ये पर्सन डिवोर्स लेना चाहते हैं तो डिवोर्स मिलेगा और आपके साथ रियूनियन होगा नवंबर तक, ऐसा मुझे ये कार्ड कहता है। तो कहीं ना कहीं अगर कोई कपल या अगर कोई इंसान, जैसे कि आप में से कोई है जो एक मैरिड इंसान से प्यार करता है या करती है और उनका डिवोर्स का वेट कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं उनका डिवोर्स होते हुए नजर आता है और आपका रीयूनियन नवंबर तक होगा, ऐसा भी ये कार्ड कहने की कोशिश करता है। तो कहीं ना कहीं अगर आपने कर्मा अच्छा किया है ना, तो फल भी आपको अच्छा ही देते हैं। यूनिवर्स कभी आ, अपने भक्तों के साथ या फिर जो भी लोग हैं यूनिवर्स के ऊपर विश्वास रखते हैं, शिव जी के ऊपर विश्वास रखते हैं, उनकी जिंदगी में खुशियां आती है। वो खुशियां आपकी कोई छीन कर नहीं ले सकते। यहाँ पर मुझे वही लगता है कि आपकी खुशियां कोई छीन कर लेकर जाना चाहता था, third party, जो कि यूनिवर्स आपको वापस करना चाहता है क्योंकि आप उसके हकदार हो। तो एक अच्छा वक्त आपकी जिंदगी में आ रहा है। कहीं ना कहीं पर्सन आपकी तरफ अट्रैक्टेड है, आपके बारे में फ्यूचर देखते हैं, उनका इरादा तो बदला नहीं है। इसके लिए आपको बेफिक्र रहना है कि ये पर्सन आप में इंटरेस्टेड है, आपके साथ फ्यूचर देखना चाहते हैं। जस्टिस होगा आपके साथ और कहीं ना कहीं फिर से रिश्ता जुड़ेगा, ऐसा मुझे यहाँ पर नजर आता है। तो आपके लिए लकी नंबर जो है वही ग्यारह नंबर, साथ ही साथ ग्यारह ग्यारह दो बार यहाँ पर आया है तो ग्यारह ग्यारह आपको क्लेम करना है। उन्नीस नंबर आपके लिए लकी है, बीस नंबर आपके लिए लकी है, चौदह नंबर आपके लिए लकी है। हो सकता है दो हफ्ते के अंदर बहुत से लोगों के लिए कॉल मैसेजेस आए, ये पर्सन खुद चलकर आपसे मिलने के लिए आए, ऐसा लगता है। देखिए मैंने चौदह का तो चौदह नंबर का कार्ड अपने आप गिर गया। यहाँ पर फोर्टीन नंबर का टेम्परेंस का कार्ड आया है और टेम्परेंस का कार्ड यही कहता है कि ये पर्सन बैलेंस में आ रहे हैं, आपके प्यार को समझने लगे हैं, आपकी तरफ आकर्षित हैं, आपके बिना नहीं रह सकते। ये मन ही मन में सोच रहे हैं, अभी तक एक्सप्रेस नहीं किया होगा, तो अचानक ये पर्सन का कॉल मैसेज आ सकता है कि वो आपके बिना नहीं रह सकते, खुद से वो कह सकते हैं आपको, कहीं ना कहीं आपके साथ स्ट्रॉन्ग कनेक्शन फील करते हैं।
जैसे मैंने पहले भी कहा था, डिवाइन कनेक्शन, सोलमेट कनेक्शन है, आत्मिक कनेक्शन है या पास्ट लाइफ कनेक्शन है, तो ये पर्सन फील करने लगे हैं और उनको आपके बिना आगे अकेले नहीं बढ़ना है या और किसी के साथ नहीं बढ़ना है। third party यहाँ पर फिर से आए, third party आप दोनों के बीच मुझे दिखाई देती है, जिससे अलग होकर या जिनको छोड़कर ये पर्सन आपको चूज करना चाहते हैं और आपके साथ आगे बढ़ना चाहते हैं, ना कि third party. third party लगता है ये इनकी जिंदगी में कार्मिक हो सकती है, टॉक्सिक हो सकती है, जिससे परेशान होकर ये पर्सन आपकी तरफ आ रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर मुझे पर्सन परेशान दिखाई देते हैं और third party भी दिखाई देती है यहाँ पर। तो third party ने परेशान किया इस पर्सन को, कहीं ना कहीं आपसे दूर जाने के बाद इन्होंने कोशिश की थी third party के साथ, लेकिन third party ने उनको परेशान करके छोड़ा, तो वापस ये third party को छोड़कर आपकी तरफ आते हुए मुझे नजर आते हैं। तो स्ट्रॉन्ग कनेक्शन तो है आपका, लेकिन कहीं ना कहीं बीच में आप दोनों में सेपरेशन था, no contact था, जिसे वो ठीक करना चाहते हैं। ठीक क्यों करना चाहते हैं? क्योंकि वीनस एक्टिवेट है यहाँ पर मुझे दिखाई देता है, तो कहीं ना कहीं फिर से वो फीलिंग्स डेवलप हो गई पर्सन के माइंड में आपको लेकर कि आप ही एक सही लाइफ पार्टनर हो, आपके साथ वो स्ट्रॉन्ग कनेक्शन फील करते हैं, तो कहीं ना कहीं आपकी तरफ जरूर आएंगे। और सिक्स ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है, तो एरीज, लियो, सैजिटेरियस, मेष राशि, सिंह राशि, धनु राशि, और आपका मैनिफेस्टेशन या फिर जो भी दुआ आप मांग रहे हैं इस पर्सन के लिए, वो कहीं ना कहीं कबूल होते हुए मुझे नजर आती है कि ये पर्सन वापस आपकी जिंदगी में आना चाहते हैं। वो जो खुशी आपकी जुड़ी हुई है इस पर्सन के साथ और किसी चीज में आपको खुशी महसूस नहीं होती, वो खुशी वापस आपकी जिंदगी में आ रही है इस पर्सन के थ्रू। ये पर्सन मेल फीमेल हो सकते हैं, लेकिन आना तो चाहते हैं, आपके साथ रिश्ता फिर से जोड़ना चाहते हैं और कहीं ना कहीं ये परमानेंट रीयूनियन होगा इसके बाद, क्योंकि ये पर्सन ने बहुत कुछ झेला, देखा और फिर से आपको छोड़ने की हिम्मत तो नहीं करेंगे, तो ये परमानेंट रीयूनियन होगा, इसे क्लेम कीजिए। जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस राशि आई है, मिथुन राशि, तुला राशि, कुंभ राशि, साथ ही साथ यहाँ पर और छह नंबर और चौदह नंबर आपके लिए स्ट्रांगली आया है। चौदह नंबर दो बार, ग्यारह नंबर दो बार आया है। अगर रीडिंग आपके साथ रेजोनेट हुआ है, आपको पॉजिटिव फील हुआ है इस रीडिंग के थ्रू, तो प्लीज मेरे वीडियो को जरूर लाइक कीजिए, इंस्टाग्राम पर मुझे फॉलो कीजिए, 555 डिवाइन TAROT मेरा दूसरा चैनल, वहां पर भी सब्सक्राइब कीजिए। Thank you all of you, thank you angels, thank you universe.